हेलो स्टुडेंट आज हम लोग सिखने जा रहे हैं कि फिनॉल और उसके डेरिवेटीब्स का आयूपी एसी नेम कैसे लिखा जाता है चलिए शुरू करते हैं देखिए यह एक फिनॉल है कैसे अब यहां पर हम देखना चाहेंगे कि यह जो रिंग नीचे में लगी वी है इस एक हईडोजिन हBAक रिमूव हो गया तो बन गया क्या C63 H5 और इस में लग गया OH गूरूप घै फनॉल इह जो बैन्जीन रिंग है इसमें जीतने कारबन यह पहला कारबन यह दूसरा कारबन और और यह हो गया इसका तीसरा कारबन और यह लूगका नीए चॉथा Hybridization से जुरी भी है ठीक है अब चार सिग्मा बॉंड अगर होता है तो Hybridization Option INFP 3 3 सिग्मा बॉंड अगर होगी तो Hybridization होगा SP2 और 2 सिग्मा बॉंड अगर होती है तो hybridization होता SP SP SP2 और SP3 तीन अलग-अलग जो hybridization कारबन के हैं इन सभी कारबन में कुछ ना कुछ different character जरूर होगा ओके स्टुटेट अब हम लोग देखते हैं next compound पे इसको अब लोग फिनॉल बोल दिए अब देखिए ये compound है इसका IOPAC नाम हमें लिखना है मैं पहले बताना चाहूंगा कि जो फिनॉल है फिनॉल पे अगर कोई methyl गूरूप लग जाता है तो उसे हम लोग क्रेसोल भी बोलते हैं देखिए यहां सभी जगा ओ क्रेसोल एम क्रेसोल और पी क्रेसोल लिखा हुआ है इसका कारण यह कि अलग है तो इसका कारण को कारण कारण यहां इसका नमबर क्रेसोल नभर करेसा हुआ हिए और यहां डिए commitment नीशे वाला फिनॉल तो 2-methyl-phenol, ओके स्टुडिंट अब देखी इसको देखते हैं, यहाँ पे OH और CH3-FIR है, OH ज्यादा प्राइरिटी वाला है, तो OH वाला को एक नमबर कारबन दी है, उसके बाद 2 नमबर, उसके बाद 3 नमबर कारबन, और यह 3 नमबर को बोलेंगे 3-m और नीशे वाला क्या है यह फिनॉल है, तो 3-methyl-phenol, अब देखी यहाँ पे, यहाँ पे 1-क कारबन अब एक नमबर कारबन अब यह refer, दो नमबर कारबन यह, तीन नमबर कारबन इसके लगा हूआ है, नमबर को थाके मिथाल मिथाईल अब यह नमबर कारबन खाल यह चार तो और्थो देखिए एक और दो पोजीशन को हम बोलते हैं और्थो एक और तीन पोजीशन को हम बोलते हैं मेटा और एक और चार पोजीशन को हम बोलते हैं पारा ओके और सौट में लिखने टाइम इसको लिखते हैं ओ और्थो को O से रिनोट करते हैं मेटा को M से रिनोट कर अब यहां देखिए यह हो गया पहला यह हो गया दूसरा आप उपर से भी कर सकते हैं आप अगर चाहें तो ऐसा भी कर सकते हैं इसको पहला माल लें और इसको दूसरा माल लें उससे कोई फरक नहीं पड़ रहा है यहां पर तो इसको क्या बोलेंगे बेंजीन रिंग तो नीचे में है देखिए इस टूंड यह वाला बेंजीन रिंग है बेंजीन के साथ दो अल्टरनेट पोजिशन पर मतलब और्थो पो कैसे देखिए अगर इसको एक कर दो नंबर कर वह इसको तीन नंबर कर वह इसको बोल सकते व आप नीचे से कंटिंग कर सकते तैं इन सब का कॉमन नाम आपको याद रखना पड़ेगा है बेंजीन बेंजीन 1-2-ल जो की 1-3 पॉजिशन को हम मेटा भी बोलते हैं इसको रेस्वर्शिनॉल बोला जा रहा और इसको बोला जाता है हाईड्रो क्यूनॉल और क्यूनॉल ओके स्टुन्ट नेक्ट क्लास में मिलते हैं